अस्सलामुअलैकुम, good morning, hello everyone, welcome back to my channel Kashish food Indian blogger. I hope you are doing good. तो आज दिन है आ, कल था मंडे और आज है ट्यूसडे। तो आज दिन है मंगल का और बज रहे हैं दस। तो नाश्ते का टाइम हो चला है, चाय हो चुकी है, नहा लिया है, फ्रेश हो गए हैं। जी अभी उठ गए हैं, बिग बॉस देख रहे हैं। आपको शायद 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 इस वीडियो में आवाज़ आ रही होगी। और हमने जो है नाश्ते में आज क्या बनाया है उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर चुके हैं। विंटर्स की पहली जो रेसिपी थी दाल बथुए की दाल की, वो हमने शेयर कर दिया है। और जो दूसरी रेसिपी है वो है मक्के का साग सरसों दी रोटी। <laughs> और देखा उल्टा बोल गए, यही होता है। मक्के का साग होता है कहीं, सरसों की रोटी होती है कहीं? नहीं होती है ना। <laughs> आप लोगों के सामने आते ही जो है हम नर्वस हो जाते हैं। चलिए उसको सही करते हैं। तो आज किचन में जो है बनाया है नाश्ते में हमने सरसों बथुए और मूली मेथी सब पालक मिला करके उसका साग, और साथ में है मक्के की रोटी और मक्के के आटे के ही पैनकेक जो बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। तो ज़्यादा बात नहीं करते हैं और किचन में चलते हैं, रेसिपी शेयर करते हैं। और चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, ऑल पे करिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए चलते हैं, लेट गेट स्टार्ट। तो नाश्ता हो चुका है और सच में साग इतना ज़बरदस्त बना था जिसे लफ्ज़ों में बयान करना मुश्किल है। तो आप लोग ने ये रेसिपी देख ली है, इसे जो है लाजमी ट्राई करिएगा, ख़ुद भी बनाकर खाइए और फैमिली को भी खिलाइए और पड़ोसियों को भी खिलाइए, रिश्तेदार को भी खिलाइए, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से जाड़े के जाड़े में जो सब्जियां हमें मिलती हैं बहुत बड़ी सौगात है। और आज जानते हैं कौन आ रहा है मेरे घर? <laughs> मेरी जो है मछली बहन आ रही है। और वैसे हमने मरियम मरियम की मम्मी को भी फ़ोन कर दिया है, तो कहती पहले बताती तो फिर देखा जाता, लेकिन अब मुश्किल है। हमने कहा कोई बात नहीं, आधे घंटे में जुगाड़ निकालो और आ जाओ। तो हम तीनों बहनें इकट्ठा हो जाएं। हम तीन बहनें हैं। I am a big. <laughs> चलिए फिर अभी थोड़ी देर में जब महक आ जाती है और मेरी प्यारी सी बहन आ जाती है तो फिर आपसे मिलते हैं। मैं अभी अभी पतंग लूटी है, ये देखिए ये मंझा है और ये डोर है, लेकिन पतंग जो है वहाँ पर अटक गई है। ये देखिए डोर के साथ, तो इसीलिए हमने यहाँ पर अटका दिया है। अभी जिया आएगा तो पतंग ले आएगा। मैंने इसका तिगल्ला बना दिया है, तिगल्ला।
और आज जो है ना धूप बहुत तेज़ है। <clears throat> बहुत तेज़ वाली धूप हो रही है। तो हवा भी चल रही है, वैसी हवा चल चल के ना थोड़ा सा जो है मौसम बदल जाएगा।
तो इंतज़ार अब ख़त्म हुआ और जिसका इंतज़ार था वो आ गया। <laughs> तो महक और महक की मम्मी आ चुकी हैं। तो हमने कहा इतनी देर लगा दी, तो कहने लगी हाँ घर की ज़िम्मेदारी होती है तो वक्त लग ही जाता है। तो ये तो है कि एक तो अब जो है दिन थोड़े छोटे होने लगे हैं और मम्मी पापा की भी ज़िम्मेदारी है, नाश्ता खाना सब बना करके रख के ये लोग आई तो टाइम लग ही गया था। तो बाढ़ में इनकी जो मशीनें थी, सिलाई सिलाई मशीन, तो वो सारी पानी में भीग कर ख़राब हो गई थी और इन्हें फैज़ाबाद शादी में जाना है, तो इसीलिए ये अपना ब्लाउज़ सूट सब लेकर के आई हैं। आज दिन भर ये लोग कटिंग करेंगी, सिलाई करेंगी। तो हमें डिज़ाइन दिखा रही थी कि इस तरह से ब्लाउज़ सिल लें, लेकिन कपड़ा कम था और कपड़ा कम था तो इस वजह से वो वाली डिज़ाइन तो नहीं बन पाई, लेकिन हाँ इन्होंने अपनी ख़ुद से एक नई डिज़ाइन ईजाद कर ली थी। तो अब ये कटिंग करेंगी और बैठ कर के अपने कपड़े सिलेंगी। तो महक को भी इन सब चीज़ों का बहुत शौक़ है, सिलाई का, कढ़ाई का, और ऐसा नहीं कि पढ़ाई का नहीं है। हमने आप लोगों को पहले भी बताया है कि महक माशाअल्लाह माशाअल्लाह जो है इस वक्त बहुत अच्छे से जो है पढ़ाई पे फोकस भी कर रही है घर के कामों के साथ। तो ये जो है अपनी मम्मी से, मतलब इनकी मम्मी जो है अपनी लड़की से पूछ रही हैं <laughs> कि किस तरह का ब्लाउज़ सिलूँ, ये कपड़ा लगाऊँ कि ना लगाऊँ। बस यही बातें चल रही थी। खैर अब डिसाइड हो चुका है, डिज़ाइन सेलेक्ट हो गई है कि क्या करना है, इस डिज़ाइन को कैसे फेर बदल करके एक नई डिज़ाइन डाल करके ब्लाउज़ को जो है ब्यूटीफुल बनाना है। तो ये अब ब्लाउज़ की कटिंग कर रही हैं। फ़िलहाल हम आपसे बातें करते हैं। हमारे नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत वाली उंगली और दरमियानी उंगली को जोड़कर कहा था, जो यतीम की कफ़ालत करेगा क़यामत के रोज़ वो इंसान मेरे साथ खड़ा होगा। तो जो यतीमों का हक़ मारते हैं ना, तो उन्हें कब्र भी नहीं पूछती है। और इसलिए जो है यतीम अगर आपसे हो सकता है तो यतीमों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये जो बिन बाप के बच्चे होते हैं, अगर इनकी आँखों में आंसू आते हैं ना, जिसकी वजह से भी तो उसकी पूरी ज़िंदगी जो है बर्बाद हो जाती है। अल्लाह ताला यतीमों का हक़ मारने वाले को और यतीमों को सताने वाले को, रुलाने वाले को कभी भी माफ़ नहीं करता। और जो यतीम की, यतीम का साथ देता है ना, अल्लाह ताला उसके हमेशा जो है साथ होता है। तो यहाँ पर जो है हम कह रहे थे कि दिन हो चुका है भैया, पहले कटिंग वटिंग बाद में करो, खाना खा लो। तो ये लोग सुन नहीं रही थी। <laughs> तो फिर हमने इन लोगों को कस के जब डांट लगाई है तभी इन्हें समझ में आया। और ज़िया भी पूरा फुल्ली तरीके से अपनी खाला का और अपनी कज़िन का यानी अपनी बहन का जो है साथ दे रहे हैं बैठ कर के। तो फिर बाद में ये हुआ कि भैया खाना खा लो, क्योंकि हमें लग रही थी भूख। तो खाना जो है लग गया, कढ़ी है, दा कढ़ी है, सपैता है, चावल है और आलू गोश्त है, यानी तमाम तरह के लवाज़मात हैं। और अपनी बहन आए और भांजी आए तो ज़ाहिर सी बात है <laughs> इतना तो एहतमाम बनता ही बनता है। और मेहमान जो है, मेहमान मेहमान जो होता है अल्लाह की रहमत होता है। और मेहमान चाहे वो दूर के रिश्तेदार हों या करीब के रिश्तेदार हों या पड़ोसी की शक्ल में रिश्ते मतलब मेहमान हों, मेहमान मेहमान ही होता है और वो अपना रिज़्क़ लेके अपने साथ ख़ुद आता है। तो ये देखिए जो है खाना खाने के बाद तो हम तो लेट गए थोड़ी देर, एडिटिंग वगैरह करने लगे वीडियो की, और मेरी बहन ने कितना हसीन ब्लाउज़ सिलकर जो है तैयार कर दिया है। अच्छा, इसमें आप जो हल्की अंगूरी कलर की कपड़े की इस तरह से लगी हुई एक पट्टी सी देख रहे हैं ना, यही जो है साड़ी की साड़ी की मतलब साड़ी का ही कपड़ा है और इसमें लगा दिया गया ताकि थोड़ा ब्लाउज़ लंबा हो जाए। उसके बाद हमने शाम का वक्त था, चाय बनने के लिए रखवा दी है और उसके बाद जो है हम आ गए हैं, आ, हम जा रहे हैं ज़िया के साथ छत पर और आज आपको छत की सैर कराते हैं। और तकरीबन जो है चार चार बज चुके हैं और आप देखिए कितना हसीन मंज़र है और इतना खूबसूरत सूरज लग रहा है। तो अब लोग, ये लोग दोनों ज़िया और ज़िया के दोस्त जो है मिल कर के पतंगबाजी करेंगे और हवा चल रही है। देखिए एक पतंग जो है बगैर डोर के उड़ गई। <laughs> कभी देखा है बगैर डोर के पतंग उड़ते हुए? नहीं ना, आज मेरे ब्लॉग में देख लीजिए। और आप ये देखिए ज़रा सा, बाप रे बाप, इतनी सारी चरखी, ढेर सारी पतंग। आज तो इरादा है काटेंगे और ख़ुद की भी जो है पतंग कटवाएंगे। <laughs> तो देखिए ये लोग कहाँ तक कामयाब होते हैं, पतंग काटते हैं या अपनी पतंगें कटवाते हैं। दो में से जो है एक ही चीज़ होती है, या इंसान कटता है या काट देता है। <laughs> तो हमने कहा चलो आप लोग पतंग के कन्ने बांधो। और
और नीचे चाय बन रही है, ज़िया जो है छत पे चढ़े पतंग उड़ाने और साथ में ज़िया के फ्रेंड भी। और बहुत अच्छा लग रहा है, अब हवा चलने लगी है।
और चलिए आपको दिखाते हैं, यहाँ पर पतंग में बंध रहे हैं कन्ने। और जब हम छोटे थे ना तो हमने कभी गुड़िया गुड्डे से नहीं खेला, लेकिन हाँ जब भाई पतंग उड़ाते थे तो उनके साथ पतंग, कंचे खेलना, गिल्ली डंडा हम लोग के ज़माने में बहुत खेला जाता था। तो वही हम आदिल को यहाँ बता रहे हैं जो ज़िया का दोस्त है। आ, तो जो है कह रहे थे कि हम हमने भी कन्ने बांधने आते हैं और आते थे, अब तो जो है कुछ आइडिया नहीं रहा और ना ही अब सलीका रहा पतंग उड़ाने का। लेकिन हाँ, कोई पतंग उड़ा रहा होता है तो डोर संभालनी आती है जनाब, ऐसा नहीं है। <laughs> तो कन्ने बांध रहा था तो इन लोगों को देख कर के अपने पुराने दिन याद आ गए। और मेरी जो दो छोटी बहनें हैं ना, ये लोगों ने तो इस कदर गुड़िया गुड्डा खेला है, गुड़िया की शादी। और मेरी जो बहन आई हैं, ब्लाउज़ सिल रही हैं नीचे बैठ कर के, सिल चुकी हैं I mean, तो वो नीचे हैं अभी। उन्होंने तो पूरे गुड़िया गुड्डा ख़ुद से सीती थी, बनाती थी और पूरा ख़ानदान बनाती थी, चचा, दादा, नानी, और फिर एक गठरी में करके बांध के रख देती थी। और जो रिश्तेदार और मोहल्ले वाले आते थे पड़ोसी, उनकी वो गुड़िया गुड्डे की गठरी पूरे ख़ानदान की देखकर इस कदर हंसते थे, इस कदर हंसते थे कि हम आपको क्या बताएं। और कभी-कभी जो है छत पर आने का अपना ही मज़ा होता है। जब से हम यहाँ रहने आए तब से सिर्फ़ एक बार आए थे बारिश में, और तब से अब दोबारा आना हो रहा है क्योंकि छत जो है वो बंद रहती है। और अब ये जो है ये लोग देख रहे हैं किधर की हवा का रुख है और पतंग कैसे उड़ानी है। <laughs> तो कन्ने के बांधने के बाद सर के ऊपर उसे कैसे कन्ने को सेट किया जाता है ना, और उसके बाद फिर देखा जाता है किधर हवा है, किधर पतंग उड़ रही, किधर कन्ने बांधने के बाद पतंग उड़ानी है, किसकी पतंग कट करनी है, सारी जो है योजना इन लोगों ने जो है अपनी बना ली है। और अब ये लोग पतंग उड़ाने लगे हैं। तो हमने कहा अब तुम लोग एंजॉय करो, हम जा रहे हैं नीचे क्योंकि मेरी चाय जो है बन चुकी है। तो हमने अपने लिए चाय बनवाया है और महक के लिए, और महक की मम्मी का मन था कॉफ़ी पीने का, तो हमने इन लोगों के लिए कॉफ़ी बनवा दी है। तो ये है मेरे लिए चाय और इन लोगों के लिए कॉफ़ी। तो बस अब हम हम और मेरी बहन और साथ में भांजी, मेरी बहू साथ में जो है चाय एंजॉय करेंगे। और चाय और कॉफ़ी एक ऐसी चीज़ होती है ना, इसमें ये अकेले नहीं पी जाती है, साथ में ही पीने का अपना मज़ा होता है। तो यहाँ पर जो है हमने मम्मी के लिए और पापा के लिए कढ़ी और साग वगैरह पैक कर दिया है और साथ में आलू गोश्त का सालन है, जो सिर्फ सालन ही था और कुछ नहीं। <laughs> तो हमने कहा कि ये लेते जाना और ताकि यहाँ से जाओ तो सिर्फ रोटी बना लेना, क्योंकि शाम हो गई है और दिन भर इन लोगों ने सिलाई की है, तो ये लोगों की कमर में आ, मेरी बहन की कमर में ना बहुत ज़्यादा दर्द हो रही थी। तो हमने कहा कि तुम जाओ इसको लेकर के महक रोटी बना लेगी ताकि तुम्हें खाना ना बनाना पड़े। और वाकई में सिलाई मशीन पर दिन भर बैठकर कमर में दर्द हो ही जाती है।
और अब ये लोग जा रही हैं और मेरा घर हो जाएगा अभी थोड़ी देर में सूना सूना। <laughs> इन लोग के आने से ना रौनक हो जाती है और मेरा भी दिल लग जाता है, हम भी खुश हो जाते हैं, वरना तन्हा बैठे रहो। तो भाई चलिए मेरे साथ आप लोग भी इन लोगों को खुदा हाफिज़ कर दीजिए और बाय बाय कर दीजिए। तो भाई आ, इन लोगों के आने से जो है आ, इन लोगों को भी अच्छा लगता है और हम लोगों को भी जो है अच्छा लगता है, दिन अच्छा गुजर जाता है। तो ये लोग चले गए और अब ये रात का वक्त है, दाल, आलू का भरता, रोटी, चावल, ये सारी चीज़ें बनी थी। तो अब डिनर करते हैं, आपसे इजाज़त लेते हैं, नेक्स्ट ब्लॉग में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।